तो चलिए स्टूडेंट, आज हम बात करेंगे आपके लिए एक लेटेस्ट पेपर जो हमारे पास प्राप्त हुआ है, काफ़ी देर में प्राप्त हुआ है, जिसका मॉड्यूल है A9.3R5, ठीक है। और ये पेपर काफ़ी दिन से लोग मैसेज कर रहे हैं व्हाट्सएप पे, सर इसको सॉल्व कर दीजिए। और ये पेपर मेरे पास आ चुका था लेकिन सॉल्व नहीं हो पा रहा था काफ़ी कारणों की वजह से, तो फाइनली इसको मैंने सॉल्व कर दिया, ठीक है। पेपर कुछ इस प्रकार से है और इजी था, कुछ क्वेश्चन आपको डिफिकल्ट लगे होंगे, ठीक है। थोड़ा सा ट्रिकी पेपर था, लेकिन ये जो सब्जेक्ट है वो काफ़ी इजी है, ठीक है। आपका जो है बिल्कुल थ्योरी बेस है, थोड़ा सा आपको नेटवर्किंग के बारे में पढ़ना इसमें पड़ेगा डीप में थोड़ा सा, ठीक है, एडवांस लेवल पे तो आपका निकल जाएगा। तो आपको हमारे चैनल पे जाएंगे तो यहाँ पे सारे आपको जो सोल्यूशन है यहाँ पे मिल जाएंगे। मैंने कर दिए हैं लगभग ए लेवल के जितने मॉड्यूल हम पढ़ाते हैं वो मैंने कर दिए हैं। ए फाइव का सोल्यूशन आपको मिल जाएगा, ए सिक्स का मैंने कर दिया है, ए सेवन का भी कर दिया है, ए एट का भी कर दिया है और ए ए टेन पॉइंट थ्री का भी कर दिया, और आज हम करने जा रहे हैं ए नाइन पॉइंट थ्री, ठीक है। तो ये आपके छः के छः मॉड्यूल हैं जो कि हम आपको रिकमेंडेड करते हैं लॉक करने के लिए। तो इन सभी का सोल्यूशन मैंने अपने चैनल पे कर दिया है, आप जाके आंसर की यहाँ देखिए मिला सकते हैं, सारे आंसर यहाँ पे अवेलेबल हैं डीबीएम में, जो चाहेंगे उसका सब मिल जाएगा, ठीक है। और, और ए लेवल की जिसको भी क्लास ज्वाइन करनी है वो व्हाट्सएप पे मैसेज करके पूरा कोर्स समझ सकता है, परचेज कर सकता है। तो चलिए देख लेते हैं पहला क्वेश्चन इसमें, और क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी है और सिंपल भी है, थोड़ा सा आपको समझना है। Which of the following is true about routers, ठीक है। राउटर से संबंधित इसमें आपको बताना है कौन सा इसमें जो वाक्य है वो सही है, इंग्लिश में आपको बताना है। तो देखिए पहले में पूछा गया है राउटर्स जो आपका है रीसेबल, ठीक है, आईपी फ्रेगमेंट होता है, और if the next can handle the full datagram, तो ये तो आपका बिल्कुल गलत है, ठीक है, बिल्कुल सही नहीं है, ठीक है। उसके बाद राउटर कैन ड्रॉप पैकेट्स, तो राउटर ड्रॉप पैकेट्स का मतलब यहाँ पे इस प्रकार से है, आपके जो स्विचेस होते हैं, स्विच और आपके राउटर्स, ठीक है। अब ड्रॉप पैकेट यानी कि ये कंप्यूटर से आपका ये कंप्यूटर जुड़ा हुआ है मान लीजिए, ठीक है, या उसके बीच में डिवाइसेस लगी, यहाँ पे स्विच लगा, यहाँ पे राउटर लगा हुआ है, तो इनके बीच में जो कनेक्टिविटी जा रही है उसमें कहीं पे ड्रॉप बैक आ रहा है, यानी कि कहीं पे वायर की लूज हो सकती है या राउटर में कुछ एरर हो सकती है, हैंग हैंग हो सकता है, हैंग पड़ा हो, वहाँ से आपका डेटा आगे ट्रांसफर नहीं जा रहा है। तो क्या ये सारी प्रॉब्लम्स आ सकती हैं? तो दो ही चीज़ बेसिकली आपकी जो है वो कनेक्ट करती हैं आपके डिवाइस में, या तो वो स्विच होगा या तो फिर राउटर्स होगा, ठीक है। बाकी अदर डिवाइसेस हैं, रिपीटर्स है, आपका यूनो है, बहुत सारी चीज़ें हैं वो अलग हैं, पियोन वगैरह वो अलग केसेस में यूज़ की जाती हैं। लेकिन ड्रॉप पैकेट यहाँ पे जो पूछा गया है राउटर से संबंधित में, तो ऑप्शन जो होगा आपका बी वाला वो एकदम सही होगा, और बाकी जो ऑप्शन है वो आपके सब गलत हो जाएंगे, ये भी गलत हो जाएगा। Router can not change IP packet, They forward, तो ये भी आपका फॉल्स है, ठीक है। और राउटर जो है आपका यहाँ पे one G B P S port होता है यहाँ पे, आ, और राउटर बैकबोन आपका जो हैंडल है ये भी आपका गलत है ऑप्शन है, ठीक है। तो ऑप्शन जो इसमें सही होगा बी वाला है, ऑप्शन ठीक होगा। ट्रू यहाँ पे पूछा गया, यहाँ पे कोई नेगेटिव क्वेश्चन नहीं पूछा गया कि कौन सा सही कौन सा गलत होगा। Which of the following is the true about DNS. अब डीएनएस के संदर्भ संदर्भ में यहाँ पे कौन सा जो ऑप्शन है वो ट्रू होगा। तो डीएनएस पूछा गया basically a query of a an A record many return multiple IP address response, ठीक है। A query of NS record में रिटर्न मल्टीपल आईपी एड्रेसेस, ठीक है। सेम को सेम चीज यहाँ पे यहाँ पे ए रिकॉर्ड है, यहाँ पे एनएस रिकॉर्ड कर दिया इन्होंने। अब यहाँ पे a short T L L on N S record जो आपका उसको रिप्लाई करता है रिस्क ऑफ इंक्रीजिंग ट्रैफिक के कारण, ठीक है। और एक short T L L on a record reply risk increasing traffic traffic at the root of G T L D name server. तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा एडवांस लेवल का आपका है डीएनएस के संदर्भ में, तो कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपने इसका क्या आंसर लगाया है। इसको मैं थोड़ा सा आपको बाद में डिस्कस करता हूँ, इसको मैं अभी ड्रॉप कर रहा हूँ। आगे क्वेश्चन पे चलते हैं। 1.3 the figure below shown a network path connecting a server to a client. तो यहाँ पे ये क्वेश्चन बहुत कॉमन है, ये कम से कम चार पांच बार पेपर में आया है, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है एस जिसमें कि 200 किलोमीटर और यहाँ पे लिखा हुआ है एक जीबी पर सेकेंड इसमें, यानी कि ये डिस्टेंस है इनके बीच में, ठीक है, 200 किलोमीटर का, और इनके बीच में जो डेटा ट्रांसफर किया जा रहा है वो एक जीबी पर सेकंड का डेटा ट्रांसफर किया जा रहा है। उसके बाद फिर 2000 किलोमीटर है, फिर यहाँ पे 2 किलोमीटर है जिसमें कि एक एमबी का डेटा, यानी कि आप देख रहे हैं जितनी रेंज बढ़ रही है और डेटा का साइज भी उतना बढ़ रहा है, रेंज कम हो रही है तो डेटा का साइज भी यहाँ पे देखिए स्पीड कम है, इस प्रकार से है। तो what is the total transmission delay कितना होगा आपका जब यहाँ पे दस हज़ार बाइट्स पैकेट आपके कॉल करेंगे सेम लिंक पे, ठीक है। तो इसमें जो ऑप्शन आपका बनेगा 1.2 का, सॉरी 1.3 है, तो इसका जो ऑप्शन होगा आपका सी बी ऑप्शन बनेगा ten point zero two M S, ठीक है, ten point zero two M S इसका ऑप्शन है वो आपका बनेगा, बी ऑप्शन जो है वो सही होगा। नंबर फोर में आपका पूछा जा रहा है जो आपका टीसीपी कंजेक्शन कंट्रोल होता है वो स्लो स्टार्ट होता है, स्लो फेज में स्टार्ट होता है, ठीक है। और जब वो जाता है C W N D size, उसका जो आफ्टर थर्ड आरटीटी होता है वो कितना होता है आपका, तो 1.4 का जो ऑप्शन बनेगा वो एक ऑप्शन बनेगा, यानी कि वन उसका रिटर्न आपको साइज मिलता है, ठीक है। तो 1.4 का ऑप्शन बनेगा ए। 1.5 पे आते हैं और ये आंसर के एकदम एक्यूरेट है, आप मैच कर सकते हैं गूगल पे सर्च करके इसके आंसर आपको मिल जाएंगे। The router information protocol R I P is an inter domain routing based on distance vector routing.
तो 1.5 को ऑप्शन हो जाएगा A distance vector routing. 1.6 है an organization is granted a block of classless address with the starting address, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दिया गया है एक सौ निन्यानवे पॉइंट चौंतीस पॉइंट छिहत्तर पॉइंट चौंसठ और ऑब्लिक में दिया ट्वेंटी फोर और how many address में आपके ग्रांटेड होंगे, तो 1.6 का ऑप्शन हो जाएगा ए यानी कि 16, ठीक है। सेवन नंबर पे आते हैं। सेवन नंबर बोला है in the sending computer U D P जो आपका रिसीव करता है डेटा यूनिट फ्रॉम 1.7 का बी ऑप्शन हो जाएगा एप्लीकेशन लेयर, ठीक है, एप्लीकेशन लेयर इसका ऑप्शन बनेगा। 1.8 है what is the hexadecimal equivalent of the Ethernet address दिया ये आपका, तो इसका हेक्साडेसिमल फॉर्मेट कैसे बनेगा, तो देखिए एक एक पे आपको निकालना, पहले इसका आपको निकालना है, ठीक है, तो इसका आपका हो जाएगा 5 क्योंकि आप देख सकते हैं सभी में कॉमन है, फिर इसका जो हो जाएगा आपका ए बनेगा, ठीक है। तो ऐसे करते करते जब इसको पूरा प्रोसेस करेंगे, पूरी तरह से हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो 1.8 का बी ऑप्शन है वो सही हो जाएगा, यानी कि फाइव ए इलेवन पचपन ग्यारह डबल ए जीरो एफ, ठीक है। तो ये इसका जो है पूरा हेक्साडेसिमल फॉर्मेट तैयार होके आएगा। तो बी ऑप्शन टिक कर लें, इसमें 100% सही है। 1.9 what is the size of Ethernet frame preemptible field बोला है, ठीक है। तो इसमें आपको बहुत कंफ्यूजन होगी जब इसका आंसर आप सर्च करेंगे नेट पे, तो जब आप इसका आंसर सिर्फ सर्च करेंगे what is the size of Ethernet frame, तो आपको ऑप्शन मिलेगा सेवन बाइट, ठीक है, और लिख के आएगा आपको 56 बिट, और जो कि स्टार्टिंग होता है वन जीरो से, और इसी तरह से अल्टरनेटली आपको चलता जाएगा, तो one zero one zero one zero one zero इस प्रकार से ही चलता जाएगा। तो इस प्रकार से अगर आंसर देखें और what is the first byte of preemptible देखेंगे तो आपको ऑप्शन मिलेगा 64 बिट का, ठीक है, और उसमें लेकिन जो कंडीशन स्टार्ट होगी जीरो वन से, तो जीरो वन से तो कहीं स्टार्ट है नहीं इसमें, तो इसमें जो ऑप्शन हो जाएगा बेसिकली अगर देखा जाए what is size of Ethernet frame preemptible field, तो यहाँ पे ऑप्शन आपका आना चाहिए जो मेरे अनुमान से मैंने इसको जैसे सर्च किया है तो नाइन्थ का जो हमारे पास है वो डी ऑप्शन वो ठीक आ रहा है, छप्पन बिट प्लस जो अल्टरनेट मैंने कंडीशन बताई उसके अनुसार, ठीक है। तो ये है, और देखिए मैं इसका आंसर आपको दिखाई देता हूँ, गूगल पे ले चलते हैं, what is the size of Ethernet, तो यहाँ पे भी आपको दिखाते हैं, ठीक है। तो देखिए what is size of, हमने यहाँ पे लिखा what is the size of Ethernet of frame, तो देखिए हमारे पास आया the preemptible consist of 64 bit, ठीक है, जिसमें कि आपके 7 बाइट होंगे, और जो कि पैटर्न होगा अल्टरनेटिव आपको चलेगा वन जीरो, जो कि अलाउ अलाउ करेगा network of easy synchronize receive clock wise, ठीक है, इस प्रकार से आपका ये चलेगा। तो इसमें तो सिर्फ एक ही ऑप्शन हमको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ठीक है, और इसमें देखिए अल्टरनेटली जब चला रहे हैं तो वन जीरो वन जीरो इस प्रकार से चलता जाएगा, ठीक है। तो मेरे अनुमान से इसमें ऑप्शन डी है, बाकी अब नालेट इसमें क्या ऑफिशियल आंसर देता है वो उसके बाद रिजल्ट में आपको पता चल जाएगा, ठीक है। 1.10 है आईपी है, IP header has TTL, what is the purpose of the field. तो 1.10 का बी ऑप्शन बनेगा जो कि आपको प्रोवाइड करता है total time to reach the destination, B option हो जाएगा इसमें। नेक्स्ट आते हैं ट्रू एंड फॉल्स पे, बहुत ईजी और सिंपल क्वेश्चन थे। तो पहला है सी I D R allocate करता है आपका addresses less efficiently than classful addressing, तो ये ऑप्शन हो जाएगा ट्रू, ठीक है। ए होस्ट विद एक सौ बानवे I P address the attach करता है क्लास बी से, तो ये भी ठीक है। नंबर तीन है is in pure Aloha the vulnerable time is twice, twice बोल रहा है, ठीक है, twice the frame time time, तो बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद है टीसीपी जो आपका होता है वो मैसेज ओरिएंटेड प्रोटोकॉल होता है, नहीं, फॉल्स, फॉल्स हो जाएगा, यूडीपी आपका होता है, ठीक है। The internet is a packet switch network 2.5 है, ट्रू हो जाएगा। The acknowledgement number in TCP is cumulative 2.6 है, ट्रू हो जाएगा। Encapsulation is the process of capturing and reading data, uh, is and travel across the internet 2.7 का हो जाएगा फॉल्स, ठीक है। इस क्रम में आंसर टिक कर लें। उसके बाद लास्ट थर्ड, तो एक्नॉलेजमेंट आपका जो है वो लिखा गया है every TCP packet with separate ASK is useful because it it keep the transmitter congestion window size content, तो इसमें जो हो जाएगा आपका फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। बाकी जो लास्ट के दोनों हैं वो आपके ट्रू हो जाएंगे। In hard hands of mobile जो आपका कम्युनिकेशन बाय the base और टू डिस्टिंक्ट वेब एग्जांपल जो आपके दिए गए हैं ये दोनों आपके ए, क्या करेंगे, can not over the same, क्योंकि देखिए इसमें M I T, M I T dot E D U same server पर रखा गया है, दोनों में देखेंगे अगर आप तो M I T dot E D U, M I T dot E D U, सिर्फ इसमें क्या चेंज किया गया, इसमें रिसर्च यानी कि पेज को अलग किया गया है, तो research dot H T M L है, इसमें student dot H T M L है, तो can not over the same president connection, तो सेम कनेक्शन तो हुआ नहीं, ठीक है, एक ही डोमेन पे अलग अलग दो पेज इसमें बने हैं, तो ये वेब पेज बोला है सिंपल सा, तो ऑप्शन हो जाएगा ट्रू, ठीक है। उसके बाद चलिए आते हैं मैच the column पे, बहुत इजी और सिंपल से क्वेश्चन है और बहुत से बच्चों ने गलत भी किए होंगे, चलिए आपको हम 100% एकदम की बताते हैं। तो मैन बेसिकली पूछा गया है, मैन आपका क्या होता है बताइए आपको, मैं छोटा कर लेता हूँ। तो मैन का देखिए यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है metropolitan area network, full form पूछा गया है। ओएसआई की जो सातवीं लेयर होती है वो आपकी कौन सी होती है, तो सातवीं लेयर आपकी होती है एप्लीकेशन लेयर। तो यहाँ पे देखिए आई में दिया गया एप्लीकेशन लेयर, मैं इधर लिख देता हूँ तो आपको मिलाने में आसानी होगी, पहले का डी हो जाएगा।
दूसरे का आई हो जाएगा। उसके बाद है फ्लो कंट्रोल, तीसरे का ऑप्शन बनेगा फ्लो कंट्रोल का ऑप्शन बनेगा F G H I, sorry answer जो है जी होगा फिलहाल, ठीक है। अ, तो ये है आपका टीसीपी, ठीक है, एफ के बाद ये जी है, इसमें नंबर बच्चों ने काट दिए इसलिए क्लियर दिखाई नहीं दे रहा है, तो इसमें जी ऑप्शन होगा सही आपका टीसीपी, ठीक है। मैं नंबर यहाँ पर डाल देता हूँ, नहीं तो मेरे को दिक्कत होगी समझने में, ए बी सी डी, ठीक है, इस प्रकार से नंबर है, मैं अभी आपको बता देता हूँ। तो नंबर फोर डीएनएस का आपका हो जाएगा, आई हो जाए, सॉरी जे हो जाएगा आपका आईपी एड्रेस, ठीक है, डीएनएस में आईपी एड्रेस आ जाएगा आपका, जे ऑप्शन टिक कर लीजिए। 3.5 का ई ऑप्शन बनेगा, ई में देखते हैं क्या दिया गया है। सबनेटिंग जो होता है एक प्रोटोकॉल होता है जो कि डिजाइन करता है कंप्यूटर के नेटवर्क को, ठीक है। नंबर सिक्स है कुकीज दिया है, तो नंबर सिक्स का सी ऑप्शन है, कुकीज जो होती है आपकी हिस्ट्री होती है आपकी, ठीक है, हिस्ट्री क्लीन करने के लिए कुकीज का यूज करते हैं। बैंड विड्थ आपका क्या है थ्री पॉइंट सेवन है, एम ऑप्शन बनेगा, तो जे एम एम ऑप्शन में दिखा देते हैं आपको क्या दिया गया है। तो एम में देखिए ये है बेसिकली बैंडविड्थ जो होता है आपका मेजर करता है किलोबाइट को मेगाबाइट पर सेकेंड में, ठीक है, इस प्रकार से है। उसके बाद है 3.8 है राउटिंग दिया गया है, तो इसमें जो राउटिंग में बी ऑप्शन हो जाएगा, यानी कि राउटिंग किसमें करते हैं, राउटर्स में। सेगमेंट आपका जो है सेगमेंट का ऑप्शन हो जाएगा इसमें से, हाँ सेगमेंट का जो ऑप्शन है वो के हो जाएगा, ठीक है। सेगमेंट का जो ऑप्शन हो जाएगा आपका 3.9 है, के ऑप्शन बनेगा, देखिए के में F G H I J K, transport layer में आपका ये ऑप्शन हो जाएगा के, ठीक है। उसके बाद है हमारे पास सी आर सी जो होता है बेसिकली आपका यूज करते हैं एरर डिटेक्शन के लिए, ठीक है, तो ऑप्शन हो जाएगा ए, ठीक है। तो इस क्रम में आपके जो ऑप्शन वो बनेंगे, नोट कर लीजिए, हंड्रेड परसेंट एकदम की है। उसके बाद आते हैं फिल इन द ब्लैंक्स पे, बहुत सिंपल से हैं ये भी क्वेश्चन। तो पहला है इसमें S M T P stand for, तो एस एम टी पी का फुल फॉर्म यहाँ पे दिया गया है, ठीक है, तो पहले का एच हो जाएगा, सिंपल सा है। उसके बाद ए पोर्ट एड्रेस, यूडीपी का जो पोर्ट एड्रेस होता है बेसिकली के ऑप्शन होगा, देखिए यहाँ पे दिया गया होगा आई जे के, यानी कि सोलह, सोलह बिट इसका के हो जाएगा आपका। एफ टी पी जो होता है आपका वर्क करता है टू पोर्ट, उसमें कौन कौन से होते हैं, एक तो आपका ट्वेंटी होता है, एक ट्वेंटी वन होता है, तो ऑप्शन कौन सा हो जाएगा ए, ये दिया हुआ है देखिए, ठीक है। Silly windows syndrome is relate to, तो इसमें जो ऑप्शन हो जाएगा फोर्थ का जी हो जाएगा, टीसीपी फ्लो कंट्रोल, ठीक है, जी ऑप्शन बनेगा TCP flow control. MAC address में कितने बिट होते हैं, तो इसमें ऑप्शन जाएगा एफ यानी कि 48 bit. The language use to develop web page, इसमें यूज करते हैं एच टी एम एल लैंग्वेज, तो ऑप्शन हो जाएगा एल, ठीक है, यहाँ पे एल आ जाएगा।
IPv4 में आपके होते हैं 128 बिट, ठीक है, तो बी ऑप्शन हो जाएगा। पिंग आपका यूज करते हैं किस लिए, तो 4.8 का ऑप्शन हो जाएगा डी। पिंग यूज करते हैं आईसीएमपी, ठीक है, आपका इसमें पैकेट स्विचिंग इसमें चेक किया जाता है कितने पैकेट आपके आ रहे हैं कितने नहीं आ रहे हैं, तो आईसीएमपी उसको प्रोटोकॉल प्रोसेस में डालते हैं, ठीक है। उसके बाद है सर्विस रेस्पॉन्सिबल फॉर ट्रांसलेशन और होस्ट नेम, इसमें आ जाएगा आपका 3.9 में आई आ जाएगा ऑप्शन, इसको बोलते हैं डीएनएस, ठीक है, आईपी पैकेट काम होता है डीएनएस में। उसके बाद है हमारे पास to achieve stability and C S M A C D back, और आपके जो स्कीम टेक्निक इसमें यूज करते हैं तो इसको बोलते हैं binary exponential back off, M option इसमें बनेगा, ठीक है। तो ये काफ़ी इजी थे, बच्चों ने काफ़ी गलत भी किए हैं इसमें आंसर, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं, गलत तो होते ही हैं कार्ड। तो आशा करते हैं आपको जो 100% आंसर की मिल गई होगी मेरी तरफ से, तो अपने मिला लें और कमेंट करके बताएं जरूर कितने आपको 40 में से मिले हैं। और इसका अगर हम सेकंड पार्ट भी अगर आपको दिखाएं तो देखते हैं किस प्रकार से क्वेश्चन आए हैं। तो इजी था, थोड़ा सा डिफिकल्ट रहेगा, देखिए ए लेवल का है तो थोड़ा सा एडवांस तो हो गई, लेकिन अगर आपने नोट परचेज किए होंगे तो statement of advantage disadvantage of HTTP connection ये सारा मिल जाएगा, डिफरेंशिएशन बिटवीन पैकेट स्विचिंग ये सब मिल जाएगा, डीएनएस को कैसे रिसॉल्व करना है, ये सारे आंसर पीडीएफ नोट में आपको दिए गए हैं, ठीक है। भले मैंने इसकी क्लास नहीं लगाई लेकिन नोट में आपको मिल जाएगा। उसी प्रकार से explain the note wireless communication, RTO से टीसीपी, ये सारे question, router done state with different, ठीक है। उसके बाद टीसीपी फ्लैग क्या है, डिस्कसिंग गो बैक एंड, ये सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको जो है पीडीएफ नोट में मिल जाएंगे इजीली, ठीक है। तो कुछ क्वेश्चन एडवांस लेवल पे हैं, इनके जो आंसर्स होंगे वो मैं नेक्स्ट जो गेस्ट पेपर्स होंगे उसमें इसको ऐड कर देंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मैंने आपका जो है वो रिमेन कर दिया था। तो which of the following is are about of true बताना है आपका डीएनएस के संदर्भ में। तो ए ऑप्शन जो है इसमें आपका ट्रू होगा, ठीक है, क्योंकि देखिए इसमें कहा जा रहा है a query of an A record जो कि आपका मैनी रिटर्न्स करता है मल्टीपल आईपी को रिस्पॉन्स करने के लिए, तो बिल्कुल ठीक है। एनएस रिकॉर्ड है वो आपका नहीं करता है, ठीक है, तो इसमें तो आपका नो हो जाएगा, एनएस वाला आपका नहीं करता, ए वाला रिकॉर्ड जो आईपी एड्रेस को रिस्पॉन्स करता है। और साथ ही इसमें जो दिया गया है ये दोनों एकदम अपोजिट क्वेश्चन है, ये डीएनएस में इनका जो है अदर ही रोल है, क्योंकि यहाँ पे जीटीएलडी नेम सर्वर्स को ऐड किया गया है, ठीक है, तो ना ये इंक्रीज करेगा ना डिक्रीज करेगा, कुछ भी नहीं करेगा, ये सारे ऑप्शन गलत है। तो पहला ऑप्शन है जो इसमें ठीक हो जाएगा, ठीक है, तो इस संदर्भ में आपके जो ऑप्शन है वो बनेंगे। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। और ए लेवल का जिनको भी कोर्स ज्वाइन करना है, क्लासेस आगे कंटिन्यू करनी है, वो अपना कोर्स परचेज कर सकते हैं चौरानवे पचासी पे मैसेज करके। PDF notes, guest paper, video class सब कुछ अवेलेबल है, ठीक है। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।